नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ share Karunga Sukhi Aloo ki sabji. चटपटी मसालेदार Sukhi Aloo ki sabji, इसको देखकर ही आपकी भूख बढ़ जाएगी। इतनी टेस्टी बनती है और फटाफट बनती है, पांच मिनट के अंदर बनकर तैयार हो जाती है। आप चाहे सफर के लिए ले जा रहे हैं या टिफिन के लिए ले जा रहे हैं, बहुत ही शानदार चटपटी सब्जी है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि हमारी हर नई recipe आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए dry potato की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने ये 500 ग्राम उबले हुए आलू लिए जिनको ठंडा कर लिया। ध्यान रखिएगा आपको ठंडा करके लेना है, अगर गर्म आलू को हम छोंकेंगे तो मैश हो जाएंगे। दो हरी मिर्ची चाहिए हमें। आलू को मैंने छील लिया है उबले हुए आलू को ठंडा करने के बाद, और इसको इस तरीके से देखिए बड़े बड़े पीसेस में काटना है आपको, छोटे पीस नहीं करने, थोड़े बड़े बड़े पीसेस रखने। इस तरीके से सारे आलू आपको काट कर रेडी कर लेने। उसके बाद मैंने छोटा मिक्सी का जार लिया, उसके अंदर साबुत काली मिर्ची वन फोर्थ छोटी चम्मच डाली है, एक चम्मच साबुत धनिया डाल दिया है मिक्सी के जार के अंदर, आधा चम्मच जीरा, और ये तीन मैंने साबुत सूखी लाल मिर्ची ली है। अगर तीखी हो तो एक कम कर दीजिए, ये ज्यादा तीखी नहीं है, बहुत ही बढ़िया लाल मिर्ची है। तो तीन मैंने इनको भी तोड़ के डाल दिए और इनको दरदरा पीस लेना है। देखिए दरदरा पीस लिया, ज्यादा मोटा नहीं रखना है आपको और ज्यादा बारीक भी नहीं करना है। इस तरीके का बिल्कुल मोटा करोगे तो जब मुंह में आएंगे हम, जब सब्जी खाएंगे तो। गैस जलाए तेज आंच से, उसमें मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और कढ़ाई के अंदर मैं तीन बड़े चम्मच तेल डाल रहा हूं। आप तेल जो भी यूज करते हैं घर के अंदर वो डाल लीजिए। जैसे तेल गर्म हो गया, तीन चुटकी मैंने हींग डाली है और गैस को कम कर देना अभी, और आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा। जैसे ब्राउन कलर का हो जाए तो गैस को धीमी आंच पे कर दीजिए और तेल का टेम्परेचर डाउन करने के लिए हरी मिर्ची डाल दीजिए इसके अंदर, दो कटी हुई रफली चॉप, और फिर ये मसाला डालिए ताकि मसाला जले ना। इसलिए हमने जो मिक्स मसाला जो पीसा था वो मैंने डाल दिया है। उसको मसाले को थोड़ा सा पकाना है मिर्ची के अंदर। वन फोर्थ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है और तीस एक सेकंड के बाद आपको आलू डाल देने हैं ताकि मसाला जले ना, ध्यान रखना आपको। इसलिए मैंने तेल का टेम्परेचर मिर्ची डाल के डाउन किया। आधा चम्मच मैंने नमक डाला, आप स्वाद अनुसार डालिए, और ये एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर भर के, और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रहा हूं अमचूर पाउडर आधा छोटी चम्मच और वन फोर्थ छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। मसाला मिला देते हैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से ताकि मसाला नीचे जल ना जाए। और अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची थोड़ी कम कर लीजिए। और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रहा हूं मैं इसके अंदर। ये चटपटी सी सब्जी बनती है, बहुत ही शानदार बनती है। इस तरीके से सब्जी को मिलाइए, गैस को मीडियम आंच पे कर लीजिए और इसे कम से कम दो तीन मिनट इस तरीके से गैस के ऊपर मसाले के साथ पकाइए और अच्छी तरीके से बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर आप डाल दीजिए, आपके हिसाब से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए। अच्छे से सब्जी को मिलाइए, इसको पूड़ी, पराठा, चपाती इन सब चीजों के साथ खाइए, चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही चटपटी टेस्टी सब्जी बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है, पांच मिनट के अंदर बनकर तैयार हो जाती है। देखिए कितनी शानदार लग रही है, देख के ही भूख लग जाती है, इतनी अच्छी सब्जी बनती है। आ, ये सब्जी बनानी हो तो आलू पहले से उबाल कर रख लीजिए, पांच मिनट के अंदर सब्जी बना लीजिए। गैस को कर देते हैं बंद और सब्जी बिल्कुल तैयार है। देखिए कितनी गजब की लग रही है ना ये सब्जी, देख के ही मुंह में पानी आ जाता है। तो बच्चों के लिए बना, बना रहे हैं तो मसाला थोड़ा कम कर लीजिए और बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इस तरीके से चटपटी बनाइए, बहुत ही शानदार लगेगी। पूड़ी के साथ खाइए, ठंडी पूड़ी के साथ खाइए। अगर सफर में ले जा रहे हैं तो गर्मियों में तो आप सुबह से शाम तक यूज कर सकते हैं, सर्दी के अंदर आप दो तीन टाइम यूज कर सकते हैं। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं नई recipe के साथ।